हेलो नमस्कार, आप सभी का स्वागत है cooking channel pan to plate में। आज मैं बनाने वाली हूँ डोसे का batter. काफ़ी बार ऐसा होता है कि डोसे का batter आप तैयार करते हो लेकिन dosa जो बन के तैयार होता है वो क्रिस्पी नहीं होता है। तो सही पानी के मेजरमेंट और खमीर से किस तरह से डोसे को परफेक्ट क्रिस्पी बनाया जाए वो आज मैं बताने वाली हूँ। मैं यहाँ पे कोई झटपट वाला सोल्यूशन नहीं बताने वाली हूँ आपको। जो आपने देखा होगा कि मैं रेसिपीज में सोडे का इस्तेमाल ना के बराबर ही करती हूँ, या फिर आप कह सकते हो कि मैं करती ही नहीं हूँ, क्योंकि सोडा बहुत अच्छा नहीं होता है आपके शरीर के लिए। तो आज मैं बताऊंगी किस तरह से एक परफेक्ट मेजरमेंट से एक अच्छा क्रिस्पी dosa तैयार हो सकता है। हमने यहाँ पे एक कटोरी इडली राइस ली है। मैं यहाँ पे दिखाना चाहूँगी कि इस तरह की जो चावल होते हैं मोटे दाने वाले होते हैं। ये राइस स्पेशली dosa और इडली बनाने के लिए इस्तेमाल किए जाते हैं। हमने यहाँ पे आधा कप उड़द दाल लिया है। जो चावल का मेजरमेंट है उससे आधा हमें उड़द दाल लेनी है। क्योंकि मैं यहाँ पे डोसे का batter बनाने वाली हूँ तो मैं यहाँ पे मेथी का इस्तेमाल करने वाली हूँ। तो यहाँ पे मैं कुल मिला के एक टेबलस्पून मेथी डालने वाली हूँ। आप सोचोगे मेथी से dosa कड़वा हो जाएगा, तो नहीं, कड़वा नहीं होगा, बहुत ही अच्छा टेक्सचर आने वाला है इसमें। तो हम यहाँ पे चावल को और उड़द दाल को अलग अलग बर्तन में डाल देंगे। हम इसे एक साथ नहीं डालने वाले हैं। तो हम यहाँ पे तीनों चीज़ों को पानी में अच्छे से धो देंगे और हमने यहाँ पे अच्छी खासी पानी की मात्रा रखी है। हमें यहाँ पे चावल, उड़द दाल और मेथी को गला के रखना है। करीबन दो से तीन घंटे का वक्त लगेगा इसे फूलने के लिए। हमने यहाँ पे तीन घंटे का वक्त दिया था और ये पूरी तरह से फूल चुके हैं अच्छे से। तो देखिए दो टुकड़ों में आसानी से टूट गया है। तो देखिए हम इस तरह से उड़द दाल को दबाएंगे तो दो टुकड़ों में हो जाएगी ये। यहाँ पे मेथी दाना भी बहुत ही आसानी से टूट रही है। हमने यहाँ पे पानी हटा दिया है। अब हम चावल के अंदर उड़द दाल डाल देंगे, साथ ही साथ में मेथी दाना भी डाल देंगे और हमें यहाँ पे बहुत ही अच्छे से इसे मिला लेना है। हम यहाँ पे आधा मिक्सचर डाल देंगे मिक्सर में। हम यहाँ पे एक कप पानी डाल देंगे और इसे हमें बारीक पीस लेना है। और जो बचा हुआ मिक्सचर है उसमें भी हमें एक कप पानी डालना है और हमें उसे भी पीस लेना है। तो कुल मिला के हम यहाँ पे दो कप पानी का इस्तेमाल करने वाले हैं। हम इसे बंद कर देंगे और हमें इसे बारीक पीस लेना है। तो हमने यहाँ पे डोसे का batter तैयार कर लिया है। तो बहुत ही ज़्यादा क्रीमी सा हो चुका है। तो हम यहाँ पे चेक कर लेते हैं कि इसमें दरदरापन है कि नहीं है, बहुत ज़्यादा है कि कम है। इस तरह से आप दो उंगलियों के बीच में इस तरह से हाथ घुमाइएगा तो आपको महसूस होगा कि बहुत ही हल्का सा दरदरापन है, बहुत ज़्यादा नहीं है, बहुत ही हल्का सा दरदरापन होना चाहिए। तो ये परफेक्ट है। तो हम यहाँ पे बर्तन के अंदर ट्रांसफ़र कर लेंगे ये डोसे का batter. तो दूसरा बैच भी हमने पीस लिया है, तो इसे भी हम डाल देंगे। हम यहाँ पे इसमें एक चौथाई कप पानी डालने वाले हैं और अच्छे से हमें इसे फेंट लेना है। मैं यहाँ पे चम्मच से फेंट रही हूँ, लेकिन हाथ से फेंटेंगे तो बहुत ज़्यादा अच्छा होगा ताकि अच्छे से एरिएट हो जाए ये।
अब इसे मैं ढक के रख दूंगी और इसे कोई गर्म जगह पे हमें रखना है। तो अगले दिन हम चेक करने वाले हैं कि ये फर्मेंट हुआ है कि नहीं, इसमें खमीर आई है कि नहीं। देखिए यहाँ पे जो डोसे का batter है उसमें बहुत अच्छे से खमीर आ चुकी है, पूरी तरह से फैल चुका है। तो मैं थोड़ा सा इसे अरेंज कर लेती हूँ अच्छे से। तो देखिए बहुत ही ज़्यादा फ्लफी हो चुका है, बहुत ही ज़्यादा मुलायम हो चुका है रुई की तरह। तो अब यहाँ पे हम इसमें नमक डालने वाले हैं। तो यहाँ पे नमक की जो मात्रा है बहुत थोड़ी सी डालने वाले हैं। तो हमने यहाँ पे नमक डाल दिया है और इसे अच्छे से हम मिला लेंगे। और मिलाने के बाद अब हम इसका dosa बनाने वाले हैं। तो हम यहाँ पे तवे को ग्रीस कर लेते हैं पानी और तेल से। तो पहले हमने यहाँ पे आंच को धीमा ही रखा है। अब यहाँ पे छोटा सा पोर्शन डाल देते हैं तवे के ऊपर और इस तरह से हम फैला देंगे। और जैसे ही dosa हम अच्छे से फैला देंगे उसके बाद आंच को यहाँ पे तेज़ कर देना है। जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पे dosa में ब्राउन टेक्सचर सा आने लगा है, कलर सा आने लगा है। तो इसके ऊपर हम थोड़ा सा तेल छिड़क देंगे। Spatula की सहायता से हम यहाँ पे डोसे को निकाल लेंगे। तो मैं यहाँ पे दिखाना चाहूँगी कि डोसे का जो टेक्सचर है बहुत ही बढ़िया आया है, बहुत क्रिस्पी सा आया है। साथ ही साथ में इसका जो रंग है वो ब्राउन सा हो चुका है। तो आपने सुना, ये काफ़ी क्रिस्पी सा है, बहुत ही कुरकुरे से बने हैं और इसका जो नमक की मात्रा है बहुत ही परफेक्ट है। इसमें बहुत ही हल्का सा एक खट्टापन है। तो मैं उम्मीद करती हूँ आपको ये डोसे की रेसिपी पसंद आई होगी। तो सही मात्रा में पानी और खमीर आने से dosa बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी बनता है, बहुत ही स्वादिष्ट बनता है। तो आप ज़रूर घर पे ट्राई कीजिएगा और अपना मूल्य फीडबैक दीजिएगा। शुक्रिया, धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।